दोस्तों, गायिका Lata mangeshkar कोरोना संक्रमित होने के बाद से अस्पताल में भर्ती है। मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में उनका इलाज कर रहे डॉक्टर प्रतीत समदानी बताते हैं कि कल से गायिका की तबीयत में सुधार है, लेकिन उन्हें अभी ICU में डॉक्टर्स की निगरानी में रखा गया है। उनके शीघ्र स्वस्थ होने के लिए प्रार्थनाएं कर रहे हैं। अनुपम खेर ने ट्वीट कर गायिका के जल्द स्वस्थ होने की प्रार्थना की है। अभिनेता लिखते हैं, आदरणीय Lata mangeshkar जी, जल्दी स्वस्थ होकर वापस अपने घर आइए। पूरा राष्ट्र आपके ठीक होने की प्रार्थना कर रहा है। किरण खेर ने भी भारतीय पार्श्व गायन की अपरिहार्य और एक छत्र साम्राज्ञी की जल्द ठीक होने की प्रार्थना की है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, मैं भारत रत्न Lata mangeshkar जी के स्व शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूँ। वहीं मंत्री स्मृति ईरानी ने अफवाह न फैलाने की अपील की। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट शेयर करते हुए लिखा, लता दीदी के परिवार की तरफ से अनुरोध कर रही हूँ कि अफवाहें न फैलाएं। उन पर इलाज का असर हो रहा है और ईश्वर की इच्छा हुई तो वो जल्द ही घर लौट आएगी। अटकलें लगाना बंद करें और लता दीदी के शीघ्र स्वस्थ होने और स्वास्थ्य के लिए प्रार्थनाएं जारी रखें। बता दें कि Lata mangeshkar पिछले पंद्रह दिनों से ICU में भर्ती है। आठ जनवरी को उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद से उन्हें कैंडी ब्रीच हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। गायिका का इलाज कर रहे डॉक्टर्स के मुताबिक Lata mangeshkar को अभी कुछ दिन और डॉक्टर की निगरानी में रखा जाएगा। उनकी उम्र और अन्य स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के चलते सावधानी बरती जा रही है।